जय हिंद दोस्तों, मैं हूं मुक्तक सिंह राठौड़। दोस्तों, इससे पहले कि मैं आज की वीडियो के एजेंडा की तरफ आगे बढ़ूं, एक छोटी सी कहानी आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। दोस्तों, बात है 1948 मार्च महीने की, जब भारत और पाकिस्तान के बीच में पहला war, first war, Kashmir war के नाम से भी ये जाना जाता है, चल रहा था। और इस युद्ध के अंदर बहुत जबरदस्त बहादुरी का परिचय देते हुए भारतीय सेना ने झांगड़ और नौशेरा के इलाके में कब्जा कर लिया था। लेकिन अब भारतीय सेना को पाकिस्तानियों को और पीछे खदेड़ने के लिए नौशेरा से आगे बढ़कर राजौरी के ऊपर कब्जा करना था। लेकिन नौशेरा से राजौरी की तरफ बढ़ने वाले सारे रास्तों पर पाकिस्तानियों ने बहुत सारी माइन फील्ड्स बिछा के रखी हुई थी, जिसमें एंटी टैंक माइंस भी थी और एंटी पर्सनल माइंस भी थी। और साथ ही साथ उन्होंने बहुत सारे रोड ब्लॉक्स भी करे हुए थे, यानी कि आसपास के ही पाइन ट्रीज को काट कर सड़कों पर डाल दिया था, जिससे भारतीय सेना तेजी से आगे ना बढ़ सके। भारतीय सेना को राजौरी को कब्जा करके अपने कंट्रोल में तो लेना ही था, लेकिन साथ ही साथ ये भी चुनौती थी कि अगर सही समय पर राजौरी और उसके आसपास के इलाकों को कब्जे में नहीं लिया गया तो पाकिस्तानी सेना और उनके साथ आए ट्राइबल्स उस इलाके के सिविलियंस को बहुत बुरी तरह से हार्म कर सकते। इसलिए भारतीय सेना के सामने एक बहुत बड़ी चुनौती आके खड़ी हो गई थी। और इसी चुनौती से निपटने के लिए बॉम्बे सैपर्स की एक यूनिट यहां पे आती है और इनको ये टास्क दिया जाता है कि जब भारतीय सेना आगे बढ़ेगी तो आगे बढ़ती हुई भारतीय सेना के रास्ते को क्लियर करने का काम इनको करना पड़ेगा, जिन्हें कहा जाता था corps of engineers. जी हां, और यहां पे हमारे सामने आते हैं सेकंड लेफ्टिनेंट रामा राघोबा राणे, जो अपने कमांड में ये टास्क उठाते हैं कि वो सारे रोड ब्लॉक्स को और सारे माइन फील्ड को क्लियर करेंगे। दोस्तों, 8 अप्रैल से लेके 11 अप्रैल के बीच में, यानी कि 3 दिन तक अथक, यानी कि टायरलेसली ये काम करते हैं और माइन ब्लॉक्स को हटाते हैं और साथ ही साथ रोड ब्लॉक्स को भी ये हटाते हैं। लेकिन इन रोड ब्लॉक्स को और माइन फील्ड्स को हटाना आसान नहीं था, क्योंकि पाकिस्तानी मोर्टर्स और पाकिस्तानी आर्टिलरी लगातार इनके ऊपर फायरिंग कर रहे थे, लगातार इनके ऊपर शेलिंग कर रहे थे। पाकिस्तानी बिल्कुल भी नहीं चाहते थे कि भारतीय सेना आगे बढ़े। और तभी सेकंड लेफ्टिनेंट रामा राघोबा राणे और उनके ट्रूप्स ने टैंक, जो भारतीय टैंक आगे बढ़ रहे थे, उन टैंकों के पीछे और उन टैंकों के नीचे कवर लेते हुए आगे बढ़ना शुरू किया और एक एक करके सारे माइन फील्ड्स को क्लियर करना शुरू किया। ये प्रोसेस आसान नहीं थी क्योंकि पाकिस्तानी लगातार इनके ऊपर फायर करते जा रहे थे और इन इंजीनियर्स की कैजुअलिटीज भी हो रही थी। लेकिन इन इंजीनियर्स के ग्रुप ने अपने काम को जारी रखा और जैसे कि मैंने आपको बताया कि 3 दिन तक लगातार दिन रात बिना सोए, बिना खाए, बिना पिए ये एक ही काम करते रहे कि जितने भी रोड ब्लॉक्स थे उन्हें क्लियर करना, जितनी भी माइन फील्ड्स थी उन्हें क्लियर करना, ताकि भारतीय सेना के टैंक्स और भारतीय सेना की इन्फेंट्री आगे बढ़ सके और राजौरी को कब्जा कर सके। इन 3 दिनों के अथक परिश्रम और बहुत ज्यादा बहादुरी भरे कारनामे के बाद वो इस काम को सफलतापूर्वक करने में सफल रहे और इसके वजह से उन्हें इस लड़ाई के बाद में परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया। कोर ऑफ इंजीनियर के पहले अधिकारी जिन्हें परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया। बहुत बुरी तरह से सेकंड लेफ्टिनेंट रामा राघोबा राणे घायल भी हो गए थे, लेकिन unmindful of his personal safety and security वो अपने काम को करते रहे और इन रोड रोड ब्लॉक्स को और माइन फील्ड को वो क्लियर कर पाए। और फिर उसके बाद आगे चल के भारतीय सेना ने राजौरी के ऊपर भी कब्जा किया। तो ये कहानी थी सेकंड लेफ्टिनेंट राघोबा राणे की। और इन्हीं के साथ मैं आपको बताना चाहता हूं कि कोर ऑफ इंजीनियर, ये second lieutenant Rama Raghoba Rane corps of engineer के एक अधिकारी थे। और आज इस वीडियो में हम यही जानेंगे कि कोर ऑफ इंजीनियर काम क्या करता है, और ताकि आप इस चीज को अच्छे से समझ सको, इसके महत्व, इसके इंपॉर्टेंस को समझ सको, इसीलिए छोटी सी कहानी मैंने वीडियो की शुरुआत में आपके साथ में शेयर करी। अब आइए देखते हैं कि कोर ऑफ इंजीनियर क्या होता है और भारतीय सेना में इसका क्या महत्व है और ये काम क्या करता है। सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि जो कोर ऑफ इंजीनियर होता है उसके कई क्लासिफिकेशन होते हैं, जैसे कॉम्बैट इंजीनियर्स जो कि खुद सेकंड लेफ्टिनेंट रामा राघोबा राणे थे। साथ ही साथ इसमें एक मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विसेज भी होती है, उसका काम थोड़ा सा अलग होता है। और एक होता है बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, जिसका नाम आपने कई बार न्यूज़पेपर्स में या आर्टिकल्स के अंदर सुना देखा होगा। तो आइए देखते हैं एक एक करके कि इनका काम क्या होता है और किस तरह एक दूसरे से अलग होते हैं और सबका अपना अपना इंपॉर्टेंस क्या होता है। सबसे पहले हम बात करते हैं कॉम्बैट इंजीनियर्स की। इन तीन फोटोग्राफ्स की मदद से मैं आपको ये समझाने की कोशिश करूंगा कि कॉम्बैट इंजीनियर्स क्या होते हैं। पहले फोटोग्राफ में आप देख सकते हो कि एक नदी है और उस नदी के ऊपर एक टेम्परेरी यानी कि एक था, एक ऐसा मेकशिफ्ट ब्रिज बनाया गया है जिसके ऊपर टैंक्स, जिसके ऊपर से टैंक्स निकल सकें, जिसके ऊपर से इन्फेंट्री के व्हीकल्स निकल सकें और इन्फेंट्री मैन भी निकल सकें। कई बार युद्ध में ऐसी पोजीशन आ जाती है कि दुश्मन के इलाके में आगे बढ़ते हुए कोई नदी आ जाती है और उस नदी को पार करना होता है। अब ये पॉसिबल नहीं है कि सैनिक इस नदी में कूद जाए और तैर कर उधर पार करे, और अगर किसी तरह ये पॉसिबल हो भी जाए तो ये बिल्कुल पॉसिबल नहीं होता कि टैंक उस गहरी नदी में उतर जाए और दूसरी तरफ निकल जाए। इसीलिए जरूरी होता है कि दुश्मन के इलाके में लगातार आगे बढ़ते रहने के लिए नदियों के ऊपर पुल बनाए जाएं, और ये काम होता है कॉम्बैट इंजीनियर्स का। कॉम्बैट इंजीनियर्स इनको इसीलिए भी कहा जाता है क्योंकि जब युद्ध होता है तो ये इंजीनियर्स लगातार अपनी इन्फेंट्री या अपनी आर्मर्ड फोर्सेस के साथ में बने हुए रहते हैं बैटलफील्ड के अंदर और बिल्कुल उसी इंटेंसिटी के साथ में काम करते हैं जिस इंटेंसिटी के साथ में कोई फाइटिंग फोर्स काम करती है। तो एक इंपॉर्टेंट काम होता है इनका पुलों को बनाना। दूसरा इंपॉर्टेंट काम होता है इनका, जो इस फोटोग्राफ के थ्रू आपको समझ में आ रहा होगा कि कुछ इंजीनियर्स हैं जो सैपिंग, जो क्या कर रहे हैं, जो माइन फील्ड को डिटेक्ट कर रहे हैं।
माइन फील्ड को डिटेक्ट करके उसको डिफ्यूज करना, क्योंकि एंटी पर्सनल माइंस हो सकती है जिसके ऊपर अगर किसी इंडिविजुअल ने, किसी सैनिक ने पैर रख दिया तो वो ट्रिगर हो जाती है और उसमें एक्सप्लोजन होता है। ज़्यादातर इस तरह के केसेस में लेग्स यानी कि जो टांग है वो पूरी तरह से टूट जाती है या कट जाती है या उखड़ जाती है, या कभी-कभी कुछ केसेस में ये डेथ भी कॉज कर सकता है। और कुछ ऐसी माइंस भी होती है जो एंटी टैंक माइंस होती है जिसके ऊपर से कोई बड़ा हैवी व्हीकल निकल जाए या टैंक निकल जाए तो वो ब्लास्ट हो सकता है। अल्टीमेटली जब भी हमारी सेना दुश्मन के इलाके में आगे बढ़ती है तो इस तरह की चीज़ें बहुत बड़ा एक रोड ब्लॉक बन जाती है, बहुत बड़ा एक ऑब्स्ट्रक्शन बन जाती है। ऐसे में कॉम्बैट इंजीनियर्स का रोल बड़ा इंपॉर्टेंट होता है और उन्हीं का ये टास्क होता है, ये बड़ा खतरनाक टास्क होता है माइन फील्ड को डिफ्यूज करना, उसको इनएक्टिवेट करना। लेकिन ये काम भी, ये टास्क भी कॉम्बैट इंजीनियर्स का होता है। और तीसरा यहाँ पे आपको जो टास्क दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आपको दो कॉम्बैट इंजीनियर्स दिखाई दे रहे हैं जो कि एक माइन लेके जा रहे हैं। यानी कि सिर्फ ऐसा नहीं है कि दुश्मन के इलाके में घुसकर दुश्मन की माइंस को क्लियर करना, कई बार दुश्मन भी हमारे इलाके में घुसा चला आ सकता है। ऐसे में अब इंजीनियर्स का रोल बदल जाता है और उनका रोल ये हो जाता है कि वो दुश्मन को आगे बढ़ने में कई तरह के ऑब्स्ट्रेकल्स पैदा करें, यानी कि दुश्मन हमारी टेरिटरी में तेजी से आगे नहीं बढ़ना चाहिए। और इसीलिए माइन लेइंग भी इन इंजीनियर्स का काम होता है, यानी कि दुश्मन की टेरिटरी में अगर हम आगे बढ़ रहे हैं तो माइंस को क्लियर करना, पुलों को बनाना। और अगर दुश्मन हमारे इलाके में आगे बढ़ रहा है तो इस तरह की माइंस बिछाना इतने स्मार्टली, इंटेलिजेंटली और क्रिटिकली क्रूशियली क्रूशियल पॉइंट्स पे ऐसी माइंस को ले करना जिससे कि दुश्मन इजीली आगे नहीं बढ़ पाए, उसको बहुत ज़्यादा हर्डल्स का सामना करना पड़े। इन इंजीनियर्स को, इन कॉम्बैट इंजीनियर्स को सैपर्स भी कहा जाता है। सैपर्स का मतलब होता है किसी को भी धीरे धीरे ख़त्म करने वाले, क्योंकि ये इंजीनियर्स का काम ऐसा होता है कि जब ये दुश्मन के इलाके में ऑपरेट करते हैं या दुश्मन के अगेंस्ट हमारे खुद के इलाके में ऑपरेट करते हैं तो ये दुश्मन को बहुत नुकसान पहुंचाते हैं। डायरेक्टली दुश्मन से नहीं लड़ते लेकिन अपने इंजीनियरिंग वर्क के द्वारा ये दुश्मन को नुकसान पहुंचाते हैं। क्योंकि दुश, दुश्मन को ये इनडायरेक्टली धीरे धीरे बहुत सारा नुकसान पहुंचाते हैं, इसीलिए इन इंजीनियर्स को सैपर्स भी कहा जाता है। लेकिन corps of engineers में सिर्फ सैपर्स या कॉम्बैट इंजीनियर्स नहीं होते, बल्कि corps of engineers में मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विसेज भी होती है, जिसका लोगो भी कुछ, कुछ थोड़ा सा अलग होता है, लेकिन ये कोर ऑफ इंजीनियर का ही हिस्सा होता है। लेकिन इसका भी बड़ा इंपॉर्टेंट काम होता है जो इन दो फोटोग्राफ्स के माध्यम से आपको बहुत अच्छे से समझ में आ सकता है। पहला फोटोग्राफ है एक एयर बेस का।
देखिए, मिलिट्री ऑपरेशंस के लिए एयर बेसिस का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि एयर फोर्स बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट प्रोवाइड करती है कॉम्बैट में आर्म्ड Indian Army को। ऐसे में अलग-अलग जगहों पे मुश्किल हालात में या जल्दी से या फिर किसी अनहॉस्पिटेबल टेरेन के अंदर एयर बेसिस को बनाना आसान काम नहीं होता। ये नॉर्मल इंजीनियर्स के बूते की बात नहीं होती और यहाँ पे भी मिलिट्री इंजीनियर्स का रोल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और उनमें से एक रोल होता है एयर बेसिस बनाना। अब अगर मैं बात करूं कि सियाचिन, सियाचिन के अंदर एयर बेस बनाना है, जल्दी से बनाना है, टाइम के अगेंस्ट आप रन कर रहे हो, एनिमी एडवांटेज ले सकता है, या इंडिया और चाइना के बीच में कोई बॉर्डर के इलाके में कहीं पे कोई हेलीपैड बनाना है या कोई एयर बेस बनाना है, तो ये ऐसे काम होते हैं जिसमें परफेक्शन से कॉम्प्रोमाइज़ भी नहीं किया जा सकता और काम भी बड़ी तेज़ी से और जल्दी करना होता है। यहाँ पे भी मिलिट्री इंजीनियर्स का बड़ा इंपॉर्टेंट टास्क होता है। और दूसरे फोटोग्राफ में आप देख रहे हो जहां पे आपको एक डॉकयार्ड दिखाई दे रहा है भारतीय नौसेना का, जहां पे आके पनडुब्बियां यानी कि सबमरीन्स और जहाज यानी कि वॉरशिप्स लगते हैं। तो इस तरह की डॉकयार्ड्स को बनाना भी मिलिट्री इंजीनियर्स का ही काम होता है। दरअसल ये जो सर्विसेज ऑफ मिलिट्री इंजीनियर्स होती है, ये ट्राई सर्विसेज डिपार्टमेंट होता है। ये आर्मी, नेवी और एयरफोर्स तीनों के लिए ही कंबाइंडली काम करता है। और फिर तीसरी बात आती है, जो लोगो आपको दिखाई दे रहा है ये बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन का लोगो है। इनका ये भी इंजीनियर का ही एक, एक विंग होता है जिसका मुख्य काम होता है कि सीमावर्ती इलाकों में और अनहॉस्पिटेबल टेरेन में डिफिकल्ट जियोग्राफिकल लोकेशन के अंदर सड़कें बनाना और इन सड़कों के द्वारा इन सड़कों को ऐसा बनाना कि हमारे ट्रूप्स इजीली मोबिलाइज कर सके उन अनहॉस्पिटेबल इलाकों के अंदर। दोस्तों उन्नीस सौ बासठ का भारत चीन युद्ध तो आपको याद ही होगा। ये एक ऐसा युद्ध था जिसमें भारत को बहुत नुकसान हुआ था और उस नुकसान की एक बहुत बड़ी वजह थी कि उस समय भारत के मैदानी इलाकों से या Indian Army के जो हेडक्वार्टर्स हुआ करते थे अलग-अलग कोर के, उन कोर के हेडक्वार्टर्स से उत्तर पूर्वी सीमाओं की अच्छी कनेक्टिविटी नहीं थी, अच्छी सड़कें नहीं थी। भाई सड़कें अगर चलती थी, मान लीजिए कि सेंट्रल कमांड लखनऊ से कोई सड़कें चली तो वो सड़कें आपको हिमालय के तलहटी तक तो पहुंचा देती थी, लेकिन हिमालय की जो चढ़ाई शुरू होती है वहां से लेकर जो पोस्ट बनी हुई है जहां पे बैठा हुआ है सैनिक जिसको गोला बारूद पहुंचाना है, राशन पहुंचाना है, वहां तो कोई सड़क ही नहीं होती थी। और इसीलिए इन सैनिकों को न ठीक से गोला बारूद मिल पाया उन्नीस सौ बासठ की लड़ाई में, ना ठीक से रसद मिल पाई और ना ठीक से पहनने के कपड़े मिल पाए कि जिस ठंड में उन वो लोग लड़ाई कर रहे थे चीनियों के साथ में। और चीनियों को ये सारी चीजें अवेलेबल थी।
और एक बहुत बड़ी वजह थी हमारी उन्नीस सौ बासठ की लड़ाई में चीन के विरुद्ध हार के पीछे कि हमारी कनेक्टिविटी अच्छी नहीं थी उन अनहॉस्पिटेबल इलाकों में, उन डिफिकल्ट जियोग्राफिकल टेरेन्स के अंदर। और यहाँ पर बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन का रोल बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि आप ये देख सकते हो कि कितना ये एक, एक फोटोग्राफ है जो क्लियरली इंडिकेट कर रहा है कि पहाड़ों की चट्टानों को काट कर बीआरओ वहां पर एक रोड बना रहा है और ये रोड कहीं ना कहीं किसी बॉर्डर पोस्ट पर जा रही है, जहां पे यहां से गुजरने वाले ट्रक, यहां से गुजरने वाले व्हीकल्स उस सैनिक को जरूरी लॉजिस्टिक्स दे सकेंगे, जिसकी वजह से सैनिक लड़ाई लड़के जीत सकता है। नेपोलियन जो कि एक बहुत बड़ा जनरल रहा था, उसने कहा था कि an army marches on its stomach, कोई सेना अपने पेट के बल आगे बढ़ती है। अगर सेना को भोजन नहीं मिलेगा, रसद नहीं मिलेगी, तो कितने भी बहादुर और काबिल सैनिक क्यों ना हो, एक पॉइंट तक ही लड़ पाएंगे और उसके बाद वो हार जाएंगे या वीर गति को प्राप्त हो जाएंगे। साथ ही साथ यहाँ पे भी आप एक नज़ारा देख सकते हो कि हिमालय, वो भी कौन सा हिमालय, लद्दाख वाला हिमालय, जो बहुत टफ होता है, वहां काम करना भी बहुत टफ होता है। एक कहावत कही जाती है उस लद्दाख के इलाके में कि don't be a Gama in the land of Lama, यानी कि लामा की धरती पर गामा मत बनो। वहां पर ऐसी इतना कम होता है ऑक्सीजन लेवल कि आप दो चार किलोमीटर भी अगर चल लो तो आपकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाए अगर आप पूरी तरह से एक्लेमेटाइज्ड ना हो। तो ऐसे में बीआरओ के वर्कर्स उन इलाकों में काम करते हैं, रोड्स बनाते हैं, और ये रोड्स, ये बहुत अच्छी रोड्स होना ज़रूरी होता है क्योंकि इन रोड्स के ऊपर दुश्मन की फायरिंग भी हो सकती है और ये रोड आसानी से टूटे ना, ये भी ज़रूरी ध्यान रखना पड़ता है। तो परफेक्शन भी रखना है, क्वालिटी भी रखना है, जल्दी भी करना है, ये सारा काम फौज ही कर सकती है और फौज के इंजीनियर्स ही कर सकते हैं। तो हम सैल्यूट करते हैं उन इंजीनियर्स को और हमारे फौजियों को जिनकी इस मेहनत और बहादुरी की वजह से आज हमारा देश सलामत है और हमेशा रहेगा। जय हिंद।